फिरुजाबाद से इस वक्त की बड़ी खबर जहाँ पर नगला नोची में खुवे करूर रुपे के घोटाले का आरूप ग्रामीडों के दुवारा लगाया गया है जी हाँ यहाँ पूरी खबर आ रही है जहाँ पर ग्रामीडों ने भस्टाचार के आरूप लगाएं सडक बने हुए 28 साल बीद गए लेकिन पेसा हर 5 साल बाद निकलता आ रहा है और यह बैसा लगातार निकला जा रहा है और धरातल पर इसको लेकर जाच होना चाहिए कीचड में घुसकर यहाँ पर पढ़ने जाते हैं बच्चर और सडक जो है यहाँ से गायब भी है गंदे कीचड और गंदे जल भराव के कारण यहाँ पर लोग बिमार भी हो रहे हैं महामारी की भी आशंका है जनहारी होने पर इसका जिम्मेदार कोन होगा है गुस्ता है ग्रामीनों में आक्रोश जताया है और इस दोरान चमकर नारेवाजी करी है नारेवाजी में सीडी ओ विधायक एवं अन्य अधिकारी लोग भी शामिल होए जब पिडित अग्रामीनों ने जल्द से जल्द समस्या के समाधान करने की मांग करी है में करता लुकर लूश्त समreu होई खुराप है कब से नहीं हुई है यहीं यहां कीच बढ़ जाती होगी और गड्डे पड़े हुए हैंयी एक्सीडन्ट भी होते क्या कर दिया क्या कर दिया तो बच्चों को बहुत सारी दिक्कते आती है और स्कूल जाने के लिए भी बड़ी दिक्कत गिर जाते हैं बच्चे बैख कर आप किताब काफी सब भी जाते हैं आप यह बिदायक निदी से हुई थी यह सपा की सरकार थी जब क्यों नहीं बनवाया हमें तुम बोट नहीं देते हम सड़क किसलिए बनवाएं यह बिदायक प्रेंपाल धनकरने बोल अच्छा समस्या का समाधन नहीं हुआ अगर समस्या का समाधन नहीं हुआ तो आप क्या करवाई चाहते हैं सभी लोग जाएंगे और यह 15-20 साल से पड़ी हुई है हमारे जो बच्चे लोग जो इसकूल में जाने को बहुत परेशान होते हैं आप देख सकते हैं बिकलांग आप देख सकते हैं अच्छा यह कितने दिन से पड़ी हुई है यह 25 सालों से पहले बनी हुई थी अपका नाम क्या है मेरा नाम रूपिंद्रे आदवाई गाउं कौन सा यह गाउं नगला नोजी है आप बिदायक जी के पास गए ते गए ते क्या कह दिया उनने वह बोलते हैं कि हम तुम्हारे गाउं बोट मांगने नहीं आते हैं तो अब तुम हमारे पास क्यों आते हो अच्छा हां बोट दो काम लो हां यह बोलते हैं बोलो